हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का होट स्टडी में दोस्तों, आज मैं आपको एक वेकंसी बताने वाला हूँ जोकि नाविक जीडी और नाविक डीबी के लिए निकली है जीडी मतलब होता है जनरल जूटी और डीबी मतलब होता है डॉमेस्टिक ब्रांच सकते हैं, एप्लिकेशन जो स्टार्ट हो चुकी है, 6 फरवरी से स्टार्ट है और लास्ट जो है, दोस्तों धियां रखीगा, 16 फरवरी इसकी लास्ट डेट है स्क्रॉल करता हूँ, मैं यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ उससे पहरे दोस्तों, अगर आप चैनल पे नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे यहाँ पर आपको मैं जो भी आगे वैकेंसी जाती हैं, उनकी अपडेट यहाँ पर मैं आपको डीटल में देता हूँ देखें दोस्तों, यहाँ पर अगर आप इसके eligibility की बात करें, तो क्या बोला हुआ है कि online application are invited from male Indian citizen तो यह सिर्फ male के लिए आपको यह ध्यान रखना है, ठीक है, और post of NAVIC GD and NAVIC Domestic Branch in Indian Coast Guard Indian Coast Guard जिनको नहीं पता है, मैं आपको बता दूँ, यह जो हमारे शमुद्री सीमा है, उनकी देखरेक करता है, ठीक है, पीस टाइम में, यह उनकी देखरेक करते हैं, जैसे कभी war वगरा होती है, तो इंडियन ने भी फिर वहाँ पर आजाती है, ठीक है, तो पीस टाइम में 10th Pass वाले भी इसमें अपलाई कर सकते हैं, और 12th Pass वाले भी इसमें अपलाई कर सकते हैं, पर 12th Pass वाले GD के लिए और 10th Pass वाले DB के लिए, ठीक है, एज जो है 18 से आपकी 22 साल एज होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एज यहाँ पर बताया हुआ है, नाविक GD एन नाविक डिवी, बॉन विट्वीन यहाँ पर बताया, अगर आप 1 सेप्टेंबर 2001 से 31 अगस्त 2005 की बीच में आपका जन्म हुआ है, तो आप इसमें एपलाई कर सकते हैं, और यहाँ पर देखेगा, आपको यहाँ पर छूट भी मिली है, 5 साल की छूट मिली है, SCST को, 3 साल की O करते हैं, वेकेंसी की, तो वेकेंसी आप यहाँ पर देख सकते हो, नाविक जीडी की जनरल में 88 पोस्ट है, EWS में 22, OBC में 61, ST में 22, ST में 32, टोटल 225 पोस्ट है, और नाविक डॉमेस्टिक ब्रांच की टोटल 30 पोस्ट हैं, ठीक है, तो 12 पास वालों के लिए थोड़ी ज देखा हुआ है, कि the selection of candidate is based on all India order of marriage bed of their performance in stage 1, 2, 3, and 4, आपके exam conduct कराया जाएंगे, उसमें जो आपकी performance होगी दोस्तों, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर बुलाया जाएगा, ठीक है, और scroll करते हैं, तो यहाँ पर क्या बताया हो, stage 1 में देखिए, सबसे पहले आपका written examination होग ठीक है, document verification, सारी information दी हुई है, कि आपको क्या-क्या चीज़े लगेंगे, और हम इसमें मोटी-मोटी चीज़े देख लेते हैं, देखिए, अगर आप NAVIC GD से apply करते हैं, तो आपको section 1 और section 2 देना पड़ेगा, ठीक है, जिसमें आपको passing marks आप देखेंगे, तो 50 number रहेगा, UR के लिए, और OBC के लिए, EWS के लिए, SCST के लिए 40 number, अगर आप NAVIC Domestic Branch 10th Pass से apply करते हैं, तो आपको सिर्फ एक test देना पड़ेगा, इसमें UR, EWS, OBC के लिए 30 number passing marks रहेगा, और 27 number रहेगा SCST के लिए, passing marks कहने का मतलब है कि इतने पर, यह passing criteria है, इसका मतलब यह नहीं कि सिर्फ section A देना है, जो 12th pass है, उनको section A भी देना है, और section 2 भी देना है, आप यहाँ पर देख लिए, section A का slivers क्या है, maths 20 number का है, science 10 number का है, 10 question है, English के 15 question, reasoning के 10, और GK के 5 question, section 2 में maths और physics आजाएगा, मैंने बुलो ना, जो 12th pass की है, उनको maths और physics आजाएगा, तो यह आप देख section 1 देना पड़ेगा, यहाँ पर total देख सकते हो कि questions कितने है, start questions है, start questions है, start number के 45 minute मिलेगा, section 2 में 50 questions है, 50 number के 30 minute मिलेगा, ठीक है, यह देखिए, class 10 के slivers के साब से आएगा, questions में, ठीक है, यह देख लीजे, हम इसको scroll करते हैं, और information देख लेते हैं, stage 2 computer-based online test, हमने यह देख जो का physical efficiency test, जब आप इसको कर लेते हैं, तो physical में आपको देखिए कि 1.6 km का running होगा, जो कुछ 7 minute में करना है, जो कि बहुत ज़ादा time है, आप आसानी से कर लेंगे, 20 squats up, उठख बेठख यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, और 10 push up, ठीक है, तो यह जो है, यह आपको qualify कर सकते हैं, तो आप यह देखिए, जो link आपको दिख रही है, मैं इसकी website की link आपको description box में देदूँगा, आप वहाँ से जाके अच्छे से check कर सकते हैं, या फिर online गैफे में जाके आप इसको apply कर सकते हैं, तो धियान रखिएगा last date जो है, 16 February है, तो उससे पहले आप इसको ज अपडेट देते रहते हैं, जो भी नई vacances आती हैं उनकी, धन्यवाद,